हाय फ्रेंड, जमुना किचन में आप सभी का स्वागत है। आज की रेसिपी है, आज मैं सूजी की ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ, तो आज मैं वह रेसिपी बनाऊँगी सूजी वाली, जो आप देखते रहना कैसे बनाएँगे। तो चलिए, मैंने एक कटोरी सूजी ले ली है, थोड़ी सी मैंने खाली रखी है, और ये ले लिया मैंने मिक्सी का जार। तो अब इसके अंदर डाल देते हैं। ये सूजी को डाल दिया है। अब इसके अंदर मैंने नाप से एक कटोरी पानी ले रखा है, तो एक पानी कटोरी डाल देती हूँ। तो ये मैंने डाल दिया है। अब इसको अच्छी तरह पानी में घोल कर लेते हैं। तो ये अच्छी तरह गुड़ चुकी है। अब इसमें डाल देते हैं एक चम्मच जीरा डाल देते हैं। आपके पास बेकिंग सोडा हो तो वह डाल देता हूँ, मैं इनो डाल देती हूँ। तो ये मैंने एक चम्मच, आधी चम्मच इनो ले ली है ये। और उसके बाद मैंने ये दही डालना है। बहुत ही अच्छे बैटर बनकर तैयार हो जाएगा। अब स्वाद के अनुसार नमक ऐड करना है। तो ये मैंने नमक ले लिया है आधी चम्मच, तो ये नमक भी ऐड कर देते हैं। तो ये अब इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। तो बहुत ही शानदार मिक्स होकर तैयार हो गया है। अब मिक्सी के जार में निकाल लेते हैं इसको। बहुत ही बढ़िया बैटर बनकर तैयार हो जाएगा। बिल्कुल बहुत अच्छे बनकर तैयार हो गया है बैटर। तो चलिए अब इसको निकाल लेते हैं एक डूँगे में। तो इस बर्तन में निकाल लेते हैं। ये बहुत ही अच्छे बैटर बनकर तैयार हो गया है। बिल्कुल कुछ भी नहीं रहा इसके अंदर। अब चलते हैं गैस की तरफ। ये चुटकी में मैंने काली मिर्च का पाउडर डाल देते, बहुत ही टेस्ट लगेंगे। अब इसको कर लेते हैं मिक्स। कलर बहुत ही अच्छा लग रहा है, शानदार। तो ये अच्छी तरह मिक्स हो गया है काली मिर्च का पाउडर। तो दोस्तों, बैटर के अंदर एक चम्मच तेल भी ऐड करते थे ताकि बहुत ही अच्छे बनेंगे। तो ये मैंने डेढ़ चम्मच के करीब कर डाल दिया है और इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। अब कौन से बर्तन में बनाना वह बर्तन का भी तेल लगा देते हैं, इसको साइड में रख देते हैं। ये वाला है। तो दोस्तों, मेरे पास बुरश तो है नहीं, मैं रुई से ही लगा देती हूँ। ये डाले मैंने प्लेट में। अब इसको अच्छी तरह इसकी मदद से लगा लेते हैं। तो बहुत ही अच्छे शानदार बेट बैटर बनेंगे इसके अंदर। तो ये अच्छी तरह लग चुका है। अब इसमें डाल देते हैं बैटर। तो अच्छी तरह लग चुके हैं। अब इसमें डाल देते हैं बैटर। तो ये सारा बैटर को ले लिया मैंने। अब इसको अच्छी तरह कर देते हैं इसे, ताकि ये बहुत ही बराबर में हो जाए। तो ये मैंने कर दिया इसके ऊपर। तो दोस्तों, हल्की सी मिर्च का भी बनाना है, मिर्च डाल देना है, ज़्यादा नहीं डालना है। तो ऐसे हाथ से ऐसे डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। तो ये मैंने डाल दिया है।
अब एक एक साइज़ का डल चुका है। तो चलते हैं गैस की तरफ़। बैटर तैयार हो गया है। कढ़ाई में रखने के लिए तैयार हो गया है ये। बहुत ही अच्छे सूजी का आज बनेंगे। तो ये चढ़ा दी कढ़ाई, गैस को भी ऑन कर दिया है। अब इसमें पानी ऐड कर देते हैं। तो ये पानी ऐड कर दिया मैंने और ये इसके ऊपर रखूँगी मैं। फिर इसके ऊपर भी मैंने पानी ऐड करेंगे ताकि ये हिलेगा नहीं। तो ये भी एक जगह सेफ़ रहेंगे। तो इसमें भी पानी डाल लिया, कढ़ाई के अंदर भी पानी डाल लिया। मुझे और फैन नहीं बनाने के लिए तो मैं इसमें बनाऊँगी। अब इसको रख देते हैं तो ये हिलेगा भी नहीं है। और अब लगा देती ढक्कन। तो ये वाला ढक्कन लगा देती हूँ। नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा फटाफट। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसमें। तो ये बैटर बनके तैयार हो गया है, बहुत ही शानदार। अब गैस को कर देते हैं बंद। बहुत ही अच्छे बनकर तैयार हो गया है। अब इसको निकाल लेते और ठंडा होने के बाद मैं प्लेट से बाहर निकालूँगी इसको। बहुत ही अच्छे नाश्ते बनकर तैयार हो गए हैं। तो चलिए दोस्तों, इसको कढ़ाई से बाहर निकाल लेते हैं। तो दोस्तों हाथ की मदद से इसको ऐसे ऐसे कर देते हैं साइड से तो ये जगह छोड़ देंगे तो फटाफट प्लेट के अंदर आ जाएँगे ये। ये जगह छोड़ दी है अच्छी तरह। तो प्लेट ले लेते हैं। तो ये मैंने प्लेट ले ली है। अब इसके ऊपर इसको ऊंधा पटकेंगे इसे। दोस्तों ये अच्छी तरह पेट में, प्लेट में गिरा दिया इसको। बिल्कुल इसके चिपका भी नहीं है, हल्का सा चिपका है। तो चलिए दोस्तों, अब इसमें फैन में इसको उल्ट पुलट करके फ्राई कर लेते हैं तेल के अंदर। चलते गैस की तरफ़। इसकी कटिंग कर लेते हैं, मैं भूल गई थी, सॉरी। तो चलिए मैं इस चाकू की मदद से काट कटिंग कर लेती हूँ। इसका ओनली चार पीस बनाना है मुझे। तो ये मैंने चार पीस बना दिया है। ये अलग अलग कर दिया मैंने। बिल्कुल पिज़्ज़ा की तरफ़ कट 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 कर दिया है। ये देखो कितना अच्छा शेप है। बिल्कुल हाथ में ऐसे लेने से भी कितना लब लब कर रहे हैं तो बहुत पलपले हैं। तो चलिए दोस्तों, अब गैस की तरफ़ चलते हैं। बहुत ही अच्छे नाश्ते बन के तैयार हो गए हैं सूजी का। मैंने पहली बार बनाया है, फिर भी नाश्ता बहुत अच्छे बन गए हैं। तो चलिए गैस की तरफ़ चलते हैं। चढ़ा दिया मैंने फैन, अब इसके अंदर तेल डाल देते हैं और गैस भी ऑन कर दिया है। तेल डाल देते हल्का सा
जो कोई बनाया।
सूजी का। तो चलिए दोस्तों, इसमें तेल भी डाल दिया है हल्का सा। अब इसमें फ्राई कर लेते हैं। हल्की सी फ्राई करनी है, ज़्यादा नहीं करनी है। मैं हाथ से डाल देती चम्मच की मदद से तो नहीं डाल रही, मैं तो हाथ से डाल देती हूँ ऐसे। ये अच्छी तरह फ्राई हो गया है, अब इसको निकाल लेते हैं।
तो दोस्तों, ये नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। सूजी का बहुत ही शानदार नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। मैं आपको काट के बताती हूँ। तो ये वाला पीस काटूँगी मैं। तो चलिए दोस्तों, आज की रेसिपी बना के तैयार कर ली है। आप टोमेटो सॉस के साथ भी खा शुरू कर सकते हो और बहुत ही टेस्टी नाश्ता है ये। और आज की रेसिपी आपको कैसी लगी है, मुझे कमेंट करें और लाइक करें और शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाइए। और बहुत बहुत धन्यवाद आपको। और अगली रेसिपी में मिलते रहेंगे।